1965 की जंग में अचानक किए गए पाकिस्तानी एयरफोर्स की हमले में भारत के 35 फाइटर जेट धराशायी हो गए थे। यही नहीं, लड़ाकू विमानों में जीपीएस रडार नहीं लगने की वजह से squadron leader William Green Bharat के बजाय पाकिस्तान में लैंड कर गए थे। यह वक्त था जब भारत दूसरे देशों से फाइटर जेट खरीद रहा था। अब एक अभी का वक्त है जब भारत के स्वदेशी मॉडर्न फाइटर जेट तेजस को अमेरिका जैसा ताकतवर देश खरीदना चाहता है। ऐसे में आज आपको बताते हैं कि स्वदेशी तेजस कैसे दूसरे फाइटर जेट से अलग है। दुनिया के आधे दर्जन से ज़्यादा ताकतवर देश इसे क्यों खरीदना चाह रहे हैं। भारत अब दुनिया के दूसरे देशों से सिर्फ फाइटर जेट खरीदेगा नहीं बल्कि बेचेगा भी। इस बात की जानकारी शुक्रवार को यानी 5 अगस्त को संसद में रक्षा मंत्री अजय भट्ट ने दी है। रक्षा राज्य मंत्री भट्ट ने अपने बयान में कहा कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एचएएल एक इंजन वाले इस फाइटर जेट का निर्माण करती है। इसके लिए पिछले साल अक्टूबर में रॉयल मलेशियाई वायुसेना ने 18 जेट विमानों के प्रस्ताव के अनुरोध का जवाब दिया था, जिसमें तेजस के दो सीटों वाले संस्करण को बेचने की पेशकश की गई थी। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस विमान को खरीदने में छह अन्य देशों जैसे अमेरिका, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, मिस्र, इंडोनेशिया और फिलीपींस ने भी दिलचस्पी दिखाई है। इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में हल्के फाइटर विमान यानी एलसीए को शामिल करने की तैयारी सन उन्नीस सौ तिरासी में ही शुरू की गई थी। सरकार की हरी झंडी मिलते ही भारतीय साइंटिस्ट अपने मिशन को अंजाम देने में दिन रात एक कर दिए थे। इसका वक्त एलसीए का सिर्फ दो मकसद था। पहला, रूसी फाइटर मिग 21 के विकल्प में नया फाइटर जेट तैयार करना। दूसरा, स्वदेशी और हल्के फाइटर जेट को बनाना। करीब 18 सालों की कड़ी मेहनत के बाद आखिरकार जनवरी 2001 को पहली बार इस स्वदेशी फाइटर जेट ने हिंदुस्तान के आसमान में उड़ान भरी थी। जब यह सब कुछ हो रहा था तो अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे। 2003 में वाजपेयी ने ही इसे तेजस दिया था। तेजस नाम रखते वक्त प्रधानमंत्री वाजपेयी ने कहा कि ये संस्कृत शब्द है, इसका मतलब चमक है। इस वक्त भारतीय वायुसेना के बेड़े में जो टॉप फाइटर जेट हैं उनमें Sukhoi S U thirty M K I, Rafale, Mirage, MiG twenty nine और तेजस का नाम शामिल है। तेजस अपनी इन खूबियों की वजह से बाकी के चारों फाइटर जेट से अलग और खास है। पहला, इस विमान के 50% कलपुर्जे यानी मशीनरी भारत में ही तैयार होते हैं। दूसरा, इस विमान में मॉडर्न टेक्नोलॉजी के तहत इजराइल की E L M two zero five two radar को लगाया गया है। इस वजह से तेजस एक साथ 10 लक्ष्यों को ट्रैक कर उन पर निशाना साधने में सक्षम है। तीसरा, बेहद कम जगह यानी 460 मीटर के रनवे पर टेक ऑफ करने की क्षमता रखता है। चौथा, यह फाइटर जेट इन चारों में ही सबसे ज़्यादा हल्का यानी सिर्फ पैंसठ सौ किलो का है।
पिछले पाँच दशकों में 400 से ज़्यादा मिग 21 विमानों के क्रैश होने की वजह से भारत सरकार इसे रिप्लेस करना चाह रही थी। इसी मिग 21 की जगह लेने में कामयाब हुआ तेजस। इस विमान की वेट कम होने की वजह से यह समुद्री पोतों पर भी आसानी से लैंड कर और टेक ऑफ कर सकती हैं। यही नहीं, इसकी हथियार ले जाने की क्षमता मिग 21 से दो गुनी है। स्पीड की बात करें तो राफेल से 300 किलोमीटर प्रति घंटा ज़्यादा रफ्तार तेजस की है। हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक आर माधवन ने कहा कि मलेशिया के सामने तेजस फाइटर जेट की जगह और भी कई ऑप्शंस थे। इनमें चीन के जे एफ सेवेंटीन जेट, दक्षिण कोरिया के एफ ए फिफ्टी और रूस के मिग थर्टी फाइव के साथ साथ yak-130 शामिल थे। इसके बावजूद मलेशिया ने इसे खरीदने में दिलचस्पी दिखाई है।